जय हिंद साथियों, आपसे ग्रेट welcome है Army Tayari dot in YouTube channel पर। जैसा कि आप सभी को पता है SSC GD की भर्ती आ गई है। SSC GD में आ, मेडिकल के दिन क्या-क्या चीज़ें जरूरी होती है वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा, ताकि आपसे मेडिकल के दिन कोई भी गलती ना हो, ना ही आपको पॉइंट लगे और आपको जो है मेडिकल में हंड्रेड परसेंट पास कर दिया जाए। क्योंकि नाइन्टी परसेंट बच्चे जो है ये गलती ज़रूर से करके आते हैं मेडिकल वाले दिन। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूँगा, आपसे एक भी पॉइंट आप इसे मिस ना करें और चैनल को Subscribe कर ले। इसके अलावे SSC GD 2018 और 2015 का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर डल चुका है, आप इसे बिल्कुल Free में डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट मिलेगा। इसके अलावा 2013 का जो क्वेश्चन पेपर ओरिजिनल वो भी आने वाला है, तो जरूर से आप इसे जो है देख लें, डाउनलोड कर लें, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आपको बिल्कुल Free में मिल जाएगा।
दोस्तों आज हम यहाँ
यहाँ पर बात करने वाले यहाँ पर मेडिकल जो जाँच होता है उसके बारे में यहाँ पर जनरल पॉइंट में मैं आपको बताने वाला हूँ क्या क्या चीज़ें जाँच होती है, वो नहीं बताऊँगा आपको कौन कौन सा हिस्सा होता है, वो सब चीज़ें मैं इसमें नहीं बताने वाला, उसके लिए मैं आपको अलग से वीडियो बना के दे दूंगा। और यहाँ पर आज मैं नॉर्मल चीज़ आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें जो एक कह सकते हैं जो एक लेमैन जाता है या फिर एक कोई बंदा जाता है तो उसको यहाँ पर जो है क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी होती है मेडिकल वाले दिन में। क्योंकि अगर आप फिजिकली फिट हैं, आपका हाथ पैर सही है, आँख नाक कान या फिर ब्रेन सब कुछ सही है, तो आपको कुछ और भी बातें होती है जो कि आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया जाता है, उसको फॉलो करना होता है, और नहीं तो इसके अलावा आपका मेडिकल पॉइंट लगता है, आपको छांट भी दिया जा सकता है। तो यहाँ पर चलिए एक एक करके सारे पॉइंट को हम लोग क्लियर करने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पर आता है डॉक्टर से कान साफ करवाएं। जी बिल्कुल आपने सही सुना, अगर आप एसएससी या फिर किसी भी मेडिकल में जाते हैं, SSC GD के मेडिकल में जा रहे हैं, तो आपको क्या है कि आपके जो कान में वैक्स होता है, आपके कान में जो गंदगी होती है, उसको आपको डॉक्टर से जाके साफ़ करवा लेना होता है। कोई भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल वगैरह में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे वो साफ़ कर देंगे, तो आप बिल्कुल जो है वहाँ पर जा कर के इसे साफ़ करवा सकते हैं। इसके अलावे जो दूसरा यहाँ पर ऑप्शन होता है हमारा, वो होता है यहाँ पर कह सकते हैं दूसरा जो यहाँ पर बातें कही गई है वो है नहाएं और चमड़ी को साफ रखें। यानी कि जिस दिन आपका यहाँ पर कह सकते हैं कि मेडिकल होता है उस दिन आपको नहा करके साफ़ सुथरा हो करके जाना है, अपनी जो कह सकते हैं चमड़ी है, स्किन है, उसको अच्छे से रगड़ के साफ़ कर लेना है। ऐसा ना हो कि वो गंदगी वगैरह रहे, क्योंकि वहाँ पर मेडिकल चेकअप में आपको पूरा जो है पूरा कह सकते हैं पूरा का पूरा वहाँ पर खोल करके कह सकते हैं आपको चेक किया जाएगा। आपका जो कपड़े हैं आपको पूरा खोलना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर सारा चीज़ ए टू जेड चेक होता है। इसके अलावा जो तीसरा पॉइंट है यहाँ पर, चमड़ी और अन्य रोग को ठीक से ठीक इलाज करा। यानी कि अगर आपको चमड़ी से रिलेटेड कोई दाग, खाज, खुजली या फिर कोई और भी अन्य बीमारी है तो उसको वहाँ पर ठीक करके जाना। ऐसा नहीं हो कि आप उससे ले करके चले गए, आप प्रॉपर जाएँ उस समय कह सकते हैं अगर आपको दस दिन पहले पंद्रह दिन पहले कुछ ऐसा लग रहा है तो आप बिल्कुल डॉक्टर के पास जाएं, उसका इलाज करवा लें और उसके बाद ही जाएं तो ज़्यादा बेस्ट होगा। अदरवाइज़ ऐसे भी आप जाएंगे तो वहाँ पे हो सकता है आपको पॉइंट लग जाए या फिर ना भी लगे, तो आप जा तो सकते हैं, लेकिन अपना आप सुरक्षा करके ही जाएं। इसके अलावा अगला यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट, सर, बाल और गुप्तांग के बाल काटे होने चाहिए। यानी कि अगर आपका जो बाल वगैरह है वो ज़्यादा, जो सर का बाल है बहुत बड़ा बड़ा नहीं होना चाहिए, जो नॉर्मल होता है वैसा होना चाहिए, यानी कि एकदम परफेक्ट होना चाहिए। और आपका जो बगल का बाल है यानी कि जो अंडर आर्म्स यानी कि जो कांख का बाल है उसको आपको क्लियर कर लेना है। गुप्तांग यानी आपका प्राइवेट पार्ट का जो बाल है उसको पूरा सब कुछ सेव कर लेना है, साफ़ कर लेना है, पूरा काट लेना है, उसके बाद ही जाना है, क्योंकि ये सारी चीज़ें वहाँ पर पूरा खोल करके देखा जाता है। इसके अलावे आपको अच्छे से वर्निश करना है, साथ ही साथ पौष्टिक खाना खाने की भी सलाह दी जाती है और भरपूर पानी पीना है। यानी कि ऐसा ना हो कि वहाँ पे आप बिना पानी पिए जाए, क्योंकि अगर आपका वहाँ पर यूरिन टेस्ट हो जाए तो उस केस में वहाँ पर जो है मे भी आपको जो है दिक्कत आ सकती है। वैसे तो होता नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पर जो है सलाह दी गई है कि आप खाना वगैरह अच्छा से खा के जाएँ, पानी वगैरह भरपूर पी करके जाएँ, साथ ही साथ चोटिल होने से बचें। अगर आपका मेडिकल आने वाला है, अगर आप हाथ पैर तोड़वा लिए या फिर जो आपका हाथ पैर में क्रैक आ गया या फिर चोट लग गया तो उस केस में आपका मेडिकल में बहुत दिक्कत आ जाएगा। तो इसलिए जब आपका मेडिकल होने वाला तो उस समय आप घर उर से ज़्यादा ना निकले या फिर जाएँ भी तो बिल्कुल सेफ रहें, जो ड्राइविंग वगैरह उससे काफ़ी बच करके रहें। तो यही थी आम जानकारी। अगर वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो आज ही चैनल को Subscribe करें और इसी टाइप के छोटी से बड़ी अपडेट के लिए SSC GD के आज ही चैनल को Subscribe कर ले। जय हिंद।